हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप हेल्दी और फिट होंगे। दोस्तों, बॉडी फिट होने के साथ साथ हमारे बालों का भी हेल्दी होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बालों से किसी की भी खूबसूरती में चार चांद लग जाते हैं। लेकिन आज के टाइम में बालों का लगातार टूटना और वॉल्यूम कम हो जाना अब एक आम समस्या बन गई है। बालों की खोई हुई चमक को वापस लाने के लिए महंगे सीरम या ट्रीटमेंट की ज़रूरत नहीं है। आप इसके लिए हेयर रिंस का इस्तेमाल कर सकती हैं। बालों को शैम्पू करने के बाद हेयर रिंस का उपयोग किया जाता है। आपको बाजार में हेयर टाइप से लेकर कंडीशन तक के लिए हेयर रिंस मिल जाएंगे। एप्पल साइडर विनेगर का इस्तेमाल बालों में करने से कई तरह के फायदे मिलते हैं। बालों में चमक लाने के लिए भी आप सेब के सिरके का उपयोग कर सकती हैं। एक स्प्रे बोतल में एप्पल साइडर विनेगर और पानी डालें। अब बोतल को अच्छे से शेक कर लें ताकि दोनों चीजें अच्छे से मिक्स हो जाएं। लीजिए, तैयार है एप्पल साइडर विनेगर से बना हेयर रिंस। बालों को वॉश करने के बाद इस हेयर रिंस का इस्तेमाल करें। स्कैल्प, जड़, टिप और बालों में अच्छे से हेयर रिंस लगा लें। कुछ देर मसाज करें और ठंडे पानी से बालों को धो लें। आप रोजाना इस हेयर रिंस का इस्तेमाल कर सकती हैं। इसके उपयोग से आपके बालों की खोई हुई चमक वापस आ जाएगी। एप्पल साइडर विनेगर बालों को मजबूत बनाने का काम करता है। इसके उपयोग से हेयर ब्रेकेज नहीं होती। स्कैल्प के पीएच लेवल को बैलेंस रखने के लिए एप्पल साइडर विनेगर फायदेमंद है। झड़ते बालों के लिए भी आप घरेलू नुस्खे रूप में इस सिरके का इस्तेमाल कर सकती हैं। ब्लैक टी का इस्तेमाल बालों में भी किया जा सकता है। आप इसकी मदद से हेयर रिंस बना सकती हैं। यह हेयर रिंस न केवल आपके बालों को शाइनी बनाने का काम करेगा, बल्कि इसके उपयोग से बाल काले भी हो जाएंगे। चलिए अब आपको बता देते हैं इस सीरम को बनाने के लिए हमें क्या-क्या चाहिए। थोड़ी सी काली चाय की पत्तियां और पानी। काली चाय की पत्तियों को पानी में डालें और कुछ देर से अच्छे से उबाल लें। करीब पाँच से सात मिनट बाद गैस बंद कर दें। जब ये पानी ठंडा हो जाए तब इसे एक बोतल में स्टोर कर दें। शावर के बाद बालों को इस पानी से अच्छे से धो लें, फिर बालों को सुखा लें। आप हफ्ते में दो से तीन बार बालों को इस हेयर रिंस से धो सकती हैं। इन बातों का रखें ध्यान जो हम आपको बताने जा रहे हैं। बालों की चमक को बरकरार रखने के लिए तेल लगाना बहुत ज़रूरी होता है। नारियल का तेल और ऑलिव ऑयल शाइनी बालों के लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन है। गर्म पानी से बालों को नुकसान न पहुंचे, इसलिए आप गर्म पानी का कम से कम इस्तेमाल करें। इससे न केवल बाल ड्राई हो जाते हैं बल्कि बालों की चमक भी कम हो जाती है। इसलिए बालों को धोने के लिए ठंडे या गुनगुने पानी का इस्तेमाल करना चाहिए। हेयर स्टाइलिंग टूल्स बालों को बेहद नुकसान पहुंचाते हैं।
बिना हेयर सीरम और एलोवेरा जेल लगाए बगैर टूल्स का उपयोग करने से बालों की शाइन कम हो जाती है। एक बात ज़रूर नोट कर लें, बालों में किसी भी चीज़ के उपयोग से पहले पैच टेस्ट ज़रूर करें। दोस्तों, अगर आप भी पतले और डैमेज बालों से परेशान हैं तो इस टिप्स को ज़रूर अपनाएं। ये आपके बालों की चमक बदल देगा, साथ ही इसका कोई साइड इफेक्ट भी नहीं है, तो आप बिना कुछ सोचे इसे यूज़ कर सकते हैं। उम्मीद है कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। इसी तरह के और वीडियो के लिए हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं और जुड़े रहें हमारे चैनल के साथ। फिलहाल आज के लिए बस इतना ही। अपना ख्याल रखें, खुश रहें।